So hello everyone, this is your Roshan भैया। तो बच्चों आज की इस वीडियो में अभी मैं आप लोगों को क्लास टेंथ मैथमेटिक्स का चैप्टर नंबर वन रियल नंबर से कुछ इंपॉर्टेंट एमसीक्यू क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करवाने जा रहा हूँ। ये क्वेश्चंस आपकी बोर्ड की परीक्षाओं में हंड्रेड परसेंट गारंटीड है कि क्वेश्चन यहीं से आएगा। इससे आउट क्वेश्चन आपका इस चैप्टर से बिल्कुल भी नहीं जाने वाला है। एक से दो क्वेश्चन आपका रियल नंबर से जरूर आएगा। तो ये जो क्वेश्चन है ये स्टैंडर्ड और बेसिक दोनों में भी आ सकता है। तो आपको ये सारे क्वेश्चन की तैयारी अच्छे से ज़रूर करके जानी है। शुरू में भले ही हमने यहाँ पे कुछ आसान क्वेश्चन आपको दिए हुए हैं, लेकिन इस तरह से आसान क्वेश्चन भी बेसिक वालों को खास करके आ जाता है, कभी-कभी स्टैंडर्ड वालों का भी दे देता है। ठीक है, तो अच्छे से इसकी तैयारी करना। तो पहला क्वेश्चन पूछा गया कि which of the following is the H C F of sixty five and one hundred four. तो 65 और 104 का जो एच सी एफ है वो हमें फाइंड करना है। तो एच सी एफ निकालने के लिए आता ही होगा आपको। सबसे पहले क्या करना है, हमें 65 का इस प्रकार से फैक्टर कर लेना है, जितने बार में भी आएगा हम इस तरह से फैक्टर कर लेंगे। बिल्कुल इसी प्रकार से हम 104 का भी इस तरह से फैक्टर कर लेते हैं। टू फाइव ज़ा टेन, टू टू ज़ा फोर, और ये हो जाएगा अच्छा ट्वेंटी सिक्स बार में, और ये हो जाएगा थर्टीन बार में। अब फिर हम देखते हैं कि इन दोनों में क्या-क्या कॉमन मिल रहा है। तो जो कॉमन मिलेगा वही हो जाएगा एच सी एफ। तो दोनों में देख रहे हैं कि कॉमन जो है वो थर्टीन मिल रहा है, और तो कुछ कॉमन यहाँ पे मिला नहीं, तो थर्टीन इसका एच सी एफ होगा। तो ये ऑप्शन ए करेक्ट होगा। ठीक है, इसी प्रकार से क्वेश्चन नंबर टू का जो आंसर है आप लोग हमें कमेंट करके बताना कि 65 और 104 का एलसीएम अब कितना होगा। फैक्टर करके हमने दिखा दिया था। एलसीएम में क्या होता है कि जो कॉमन मिलता है वो तो हम लेते ही हैं, जैसे थर्टीन कॉमन मिला था हम ये तो लेंगे ही लेंगे, बाकी जितने भी नंबर्स बच गए थे उन सभी को यहाँ पे मल्टीप्लाई कर करके लिख देना है एंड सबको मल्टीप्लाई कर देना है, जो भी आएगा वो आपका आंसर हो जाएगा। तो ये आपको यहाँ से कमेंट करना है कि कौन सा आंसर सेकंड का सही होगा। ठीक है, जब आप आंसर को कमेंट करोगे तो क्वेश्चन नंबर टू लिख के यहाँ पे जो भी आंसर होगा वो लिख देना। ठीक है ना। अगला जो क्वेश्चन नंबर थ्री है, बोला गया है कि if two positive integers a and b are written as a की वैल्यू दे दी गई है और बी की वैल्यू दे दी गई है और बोला गया कि एक्स वाई जो है प्राइम नंबर है, तो एच सी एफ फाइंड करके दिखाओ ए और बी का। तो सिंपली हमें यहाँ फिर से जो है ये ए की जो वैल्यू दी गई है एक्स का पावर थ्री, वाई का पावर टू और बी की जो वैल्यू दी गई है एक्स वाई का पावर थ्री, तो इसका हमें क्या करना है, एच सी एफ फाइंड करना है। अब एच सी एफ जब हम इसमें से फाइंड करते हैं तो पहले देखेंगे कि x का छोटा वैल्यू क्या है। तो x का पावर इसमें थ्री है, इसमें x का पावर वन है, तो जो छोटा पावर होगा ना वही एच सी एफ होगा। जैसे x होगा, इसी प्रकार से y का देखेंगे, y का छोटा पावर टू है तो y का पावर टू होगा, तो यानी x y square, ये आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी।
बिल्कुल इसी प्रकार से आप लोग को यहाँ पे एलसीएम फाइंड करने के लिए बोला है, तो इसका आंसर फिर से आप क्वेश्चन नंबर फोर का कमेंट करना। एलसीएम में क्या करेंगे हम लोग, बड़ा पावर देखेंगे, हम देखेंगे कि ए में से बड़ा पावर कौन है और बी में से बड़ा पावर कौन है, ठीक है। तो फोर का आंसर लिखना, ऐसे फोर लिख के यहाँ पे आंसर लिख देना कितना आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर फाइव में यहाँ पे दिया गया है कि the largest number which divides seventy and one hundred twenty five leaving remainder five and eight respectively. अब बताना है कि इसमें से कौन, ये यहाँ पे कुछ ऑप्शन दिए गए हैं, बताना है कि इसमें से कौन सा वो लार्जेस्ट नंबर है जिसको अगर हम इसमें से डिवाइड करेंगे तो जो रिमाइंडर है वो फाइव और एट बचेगा। तो देखो इस तरह के क्वेश्चंस को बनाने के लिए आपको क्या करना रहता है, पहले इस सेवेंटी से हम इस फाइव को घटा लेंगे, कितना निकल जाएगा सिक्सटी फाइव। फिर इस वन हंड्रेड फाइव में से एट को घटा लेंगे, तो वन हंड्रेड फाइव में से एट को घटा पंद्रह में आठ गया सात, लगभग वन हंड्रेड सेवेंटी निकलेगा। अब इसके बाद क्या करना रहता है, इसका हमें एच सी एफ फाइंड करना रहता है, क्योंकि लार्जेस्ट नंबर निकालने के लिए बोला है ना। एच सी एफ का फुल फॉर्म क्या होता है, हाईएस्ट कॉमन फैक्टर, हाईएस्ट या लार्जेस्ट सिमिलर वर्ड है, यानी कि आपको एच सी एफ फाइंड करना है सिक्सटी फाइव और वन हंड्रेड सेवनटीन का, ठीक है। तो इसका एच सी एफ फाइंड करने के लिए हमने सिखाई दिया, इसका फैक्टर करो, इसका फैक्टर करो, फिर दोनों में से जो कॉमन मिलेगा वही एच सी एफ हो जाएगा। तो फाइव नंबर का भी आप कमेंट करके बताना, इसे फाइव नंबर लिखना, बताना यहाँ पे दोनों का एच सी एफ क्या निकला है, ठीक है। अगला क्वेश्चन नंबर सिक्स है कि P और Q दो प्राइम नंबर्स है, तो बताओ एलसीएम PQ का क्या होगा। जब देखो यहाँ प्राइम नंबर दिया गया है, प्राइम नंबर का जो एलसीएम होता है ना बच्चों, वो दोनों का मल्टीप्लिकेशन हो जाता है, ठीक है। तो दोनों का जो मल्टीप्लिकेशन करोगे करोगे तो कितना हो जाएगा PQ, ठीक है। वही अगर एचसीएफ निकालने रहता तो प्राइम नंबर का जो एचसीएफ होता है ना वो हमेशा वन होता है, बस इसको ध्यान में रखना। जब प्राइम नंबर का हम प्रोडक्ट करेंगे दोनों मल्टीप्लाई हो जाएगा, एचसीएफ बोलेगा तो एचसीएफ वन होता है। अब अगला क्वेश्चन में यहाँ पे एचसीएफ दे दिया गया है नाइन और हमें इसी दोनों नंबर का जो है वो एलसीएम फाइंड करना है। अब इस तरह के क्वेश्चंस के लिए हम लोग क्या करते हैं, देखो इसका हमें एचसीएफ दिया गया था, आपको ये वाला फॉर्मूला याद होना चाहिए कि S L C M multiply H C F होता है प्रोडक्ट ऑफ टू नंबर्स। तो यहाँ पे LCM multiply HCF product of two numbers, ये दो नंबर्स क्वेश्चन में गिवन दिए गए थे, इसको लिख लिए। अब अगर हमें एलसीएम फाइंड करना है तो एलसीएम को इधर रहने देते हैं, एचसीएफ को नीचे कर देते हैं, और एचसीएफ दिया गया था नाइन। अब हम यहाँ से नाइन से जो भी कैंसिल होगा कैंसिल कर देंगे, कैंसिल करने के बाद जो आएगा उसको मल्टीप्लाई कर देंगे, मल्टीप्लाई करने के बाद जो आएगा वो आपका आंसर हो जाएगा। तो यहाँ पे इसका आंसर जो है ये वाला ऑप्शन नंबर डी सही होगा, ठीक है। देखो मैथमेटिक्स है आपकी प्रैक्टिस, मैं चाहता तो क्वेश्चंस को आपको मैं कॉपी में या फिर बोर्ड में भी बना के दिखा सकता था, लेकिन अगर मैं बनाऊंगा ना तो मेरा प्रैक्टिस होगा, आपको प्रैक्टिस करनी है। मेरा काम है क्वेश्चन समझाना, मैं आपको क्वेश्चन समझा दे रहा हूँ, क्वेश्चन आपको बनाना है। आप जितना ज़्यादा ज़्यादा क्वेश्चन बनाओगे ये फ़ायदा आपका करेगा, ठीक है। अभी मैराथन देखते भी हो ना तो मैराथन देखने टाइम अपने से बनाना, टीचर बनाते हैं उनका प्रैक्टिस होता है, आप बनाना आपकी प्रैक्टिस होगी।
अब चलो अगला जो यहाँ पे क्वेश्चन है ये असर्शन रीजन का क्वेश्चन है, जिसमें बोला गया है कि ये एक कंपोजिट नंबर है। देखो अगर यहाँ से यहाँ तक मल्टीप्लाई में दिया हुआ है और इसके बाद देखो ये ऐड में दिया हुआ है, और अगर यहाँ से आपको इस तरह से कोई नंबर कॉमन मिल जाता है that means कि ये कंपोजिट नंबर होता है, इसको ध्यान में रखना। तो असर्शन जो है हम लोग का ट्रू है। रीजन में क्या दिया गया है कि every composite number can be expressed as product of primes. जितने भी कंपोजिट नंबर्स होते हैं उनको हम प्राइम के प्रोडक्ट में लिखते हैं, बिल्कुल करेक्ट है। जितने भी कंपोजिट नंबर्स होते हैं ना उसको हम प्राइम नंबर्स के प्रोडक्ट के फॉर्म में लिख देते हैं, ठीक है। तो ये असर्शन और रीजन दोनों सही है, करेक्ट एक्सप्लेनेशन भी कर रहा है। सो ऑप्शन नंबर ए जो है वो करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन फिर से यहाँ पे असर्शन रीजन में पूछा गया है। अब यहाँ पे एलसीएम दिया गया है, प्रोडक्ट ऑफ टू नंबर्स दिया गया है और एचसीएफ दिया गया है। अभी हमने क्या आपको रूल पढ़ाया कि एचसीएफ एचसीएफ मल्टीप्लाई एलसीएम होता है प्रोडक्ट ऑफ टू नंबर्स। तो एलसीएम एचसीएफ दिया हुआ है फाइव, तो एचसीएफ की जगह फाइव रख दिए। एलसीएम दिया हुआ है थ्री हंड्रेड फिफ्टी, सॉरी हाँ थ्री हंड्रेड फिफ्टी, तो यहाँ पे थ्री हंड्रेड फिफ्टी लिख दिए। अब इन दोनों को मल्टीप्लाई करो, मल्टीप्लाई करके देखो कितना आ रहा है, ये फाइव फाइव या ट्वेंटी फाइव का फाइव बच गया टू, फाइव थ्री या फिफ्टीन, सिक्सटीन, सेवनटीन, तो वन सेवन फाइव जीरो आया H C F multiply L C M किए तो। अब जो प्रोडक्ट ऑफ ये टू नंबर दिया हुआ है इसको भी मल्टीप्लाई करके देखते हैं, अगर one five seven zero one seven five zero आया तब तो ये असर्शन ट्रू होगा, वरना फिर ये असर्शन गलत हो जाएगा। तो 25 को 70 से मल्टीप्लाई करते हैं, सेवन फाइव थर्टी फाइव का फाइव बच गया, थ्री सेवन टू जा फोर्टीन और थ्री सेवनटीन, तो बिल्कुल करेक्ट आ गया। देखो one seven five zero one seven five zero आ गया, यानी कि जो असर्शन है वो मेरा ट्रू है। बट रीजन में देखो क्या दिया गया है, उल्टा दे दिया है कि LCM multiply product of two numbers equal to HCF है, जबकि ऐसा नहीं होता है, बल्कि बल्कि ऐसा होता है product of two number equal to HCF multiply LCM। तो ये एलसीएम यहाँ पे मल्टीप्लाई में होना चाहिए था। तो ये तो ट्रू है बट ये फॉल्स है, तो असर्शन ट्रू रीजन फॉल्स, आपका ये ऑप्शन नंबर सी सही होगा। क्वेश्चन नंबर टेन दिया गया है कि the HCF of two number is five and their product is one hundred fifty. अब एचसीएफ दिया गया है फाइव और उसका प्रोडक्ट जो है वन हंड्रेड फिफ्टी है, तो ये भी इसी फॉर्मूला से बनेगा, HCF multiply LCM equal to होता है प्रोडक्ट ऑफ टू नंबर, पता है, ठीक है। चलो दो नंबर यहाँ पे हम ए भी ले लेते हैं। तो यहाँ पे क्या दिया गया है, एचसीएफ दिया गया है फाइव, तो एचसीएफ की जगह पे फाइव लिख दिए। एलसीएम पता नहीं, एलसीएम थर्टी दिया है तो एलसीएम थर्टी दे दिए, ठीक है। And product of two number कितना है, दिया गया है एक सौ पचास, एक सौ पचास दे दिए। अब अगर हम इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो वन हंड्रेड फिफ्टी आएगा, जो कि ये प्रोडक्ट ऑफ टू नंबर के बिल्कुल देखो इक्वल आ जा रहा है। तो इस वजह से मेरा जो असर्शन है वो बिल्कुल करेक्ट है, ट्रू है। जबकि रीज़न में देखो क्या दिया गया है कि H C F plus L C M, तो प्लस तो नहीं होता है या मल्टीप्लाई होता है, H C F multiply L C M equal to product of two number. तो assertion true but reason is false, that means कि ऑप्शन ए आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, सॉरी ऑप्शन सी सही होगा, ठीक है, असर्शन सही बट रीजन फॉल्स है।
अब एक लास्ट क्वेश्चन है कि what is the HCF of smallest prime number and smallest composite number. Smallest prime number क्या होता है पता होना चाहिए। Smallest prime number, prime number जो किसी के टेबल में नहीं आए, इसे वन का और खुद का छोड़ के, ठीक है, यानी जिसका केवल दो ही फैक्टर हो, तो स्मॉलेस्ट प्राइम नंबर होता है टू, स्मॉलेस्ट प्राइम नंबर। और बोलेगा कि ये स्मॉलेस्ट ऑड प्राइम नंबर, तो वो होता है थ्री, ठीक है, ध्यान रखना इस बात को, कभी कभी ना क्वेश्चन घुमा के दे देता है। तो स्मॉलेस्ट प्राइम नंबर होता है टू और स्मॉलेस्ट कंपोजिट नंबर होता है फोर। इसका हमें निकालना है एच सी एफ। तो इसका जब एच सी एफ निकालेंगे तो इसका फैक्टर करेंगे तो कितना होगा, टू वन जा टू, एंड इसका फैक्टर करेंगे तो टू टू जा फोर। कॉमन कितना निकलेगा, सिर्फ टू निकलेगा। तो इस वजह से इसका जो आंसर होगा वो ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। यहाँ तक अगर आपने कर लिया, जिसने भी इस वीडियो को यहाँ तक पूरा देख लिया, रियल नंबर से इससे ज़्यादा क्वेश्चंस एग्जामिनेशंस में आता ही नहीं है। क्वेश्चन आपका यहीं से आएगा, हंड्रेड परसेंट गारंटीड है, क्वेश्चन यहीं से आने वाला है। इससे आउट क्वेश्चन आपका रियल नंबर से बिल्कुल भी नहीं जाने वाला है। तो अगले वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके रखना, पॉलिनोमियल्स की वीडियो बहुत ही जल्दी आ जाएगी।